Hey everybody, this is CA Brajesh here और आप देख रहे हैं CABA Infoventory। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं, आपका पैन अगर आधार से नहीं लिंक होता है तो उससे आपको क्या-क्या परेशानियां होने जा रही हैं और पैन को आधार से लिंक करने के लिए बढ़ी हुई डेट के बारे में। इस वीडियो का पूरा बेनिफिट लेने के लिए आप इसको एंड तक देखें। दोस्तों, एक सबसे बड़ी जिम्मेवारी आपके ऊपर डाली गई है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा कि आप अपना परमानेंट अकाउंट नंबर यानी पैन नंबर को आधार से लिंक करें और वो भी 31 मार्च 2021 से पहले पहले। अगर आप अपने पैन नंबर को अपने आधार से लिंक नहीं करते हैं तो आपका पैन नंबर ब्लॉक कर दिया जाएगा और डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा, और इसके बाद आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न भी नहीं फाइल कर पाएंगे और साथ ही आपको बहुत सारी दूसरी परेशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है। जैसा कि आपको मालूम है कि जब आपका बैंक आपको आपकी एफडी पर इंटरेस्ट देता है, उस पर वो 10% के हिसाब से टीडीएस काटता है, लेकिन अगर आपका पैन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा या तो ब्लॉक कर दिया गया या फिर डिसेबल कर दिया गया, इस कारण से क्योंकि आपने अपना पैन अपने आधार से लिंक नहीं किया है, तो आपका बैंक आपसे 10% की जगह 20% टीडीएस काटेगा आपके इंटरेस्ट पेमेंट पर, क्योंकि आपका पैन आधार से लिंक ना होने के कारण इनऑपरेटिव हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप कॉन्ट्रैक्टर हैं और आपका 2% टीडीएस काटा जाता है, लेकिन अगर आपका पैन नंबर या तो ब्लॉक कर दिया गया है या फिर डिसेबल कर दिया गया है, तो आपसे 2% की जगह 20% टीडीएस काटा जाएगा। हालांकि आपके लिए खुशी की बात यह है कि गवर्नमेंट ने आधार से पैन लिंक करने का टाइम 30 जून 2021 तक बढ़ा दिया है, यानी कि अब आप अपना पैन कार्ड आधार से लिंक 31 मार्च 2021 की बजाय 30 जून 2021 तक भी कर सकते हैं। यह घोषणा सरकार ने notification dated 31 March 2021 which was issued by SO number 1432E के द्वारा करी है। इसके अलावा अभी तक डिपार्टमेंट के पास आपकी इनकम रीअसेस करने के लिए नोटिस भेजने की तारीख 31 मार्च 2021 तक थी, लेकिन इसी नोटिफिकेशन डेटेड 31 मार्च 2021 के द्वारा डिपार्टमेंट ने उसे भी बढ़ाकर 30 अप्रैल 2021 कर दिया है। अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको आपकी इनकम रीअसेस करने के लिए नोटिस Under Section 148 30 अप्रैल 2021 तक भी दे सकता है। पिछले कुछ महीनों में यह देखा गया कि कोविड 19 पेंडेमिक और लॉकडाउन के दौरान सरकार द्वारा जहां कहीं पर भी डिपार्टमेंट को असेसी के खिलाफ कोई एक्शन लेना होता है, लाइक डिपार्टमेंट को नोटिस इश्यू करना है या फिर डिपार्टमेंट को कोई ऑर्डर पास करना है, तो ऐसे केस में सरकार द्वारा सुओमोटो यानी कि अपने आप उस डेट को आगे बढ़ाया गया। इसके उलट जहां पर असेसी को या तो कोई रिटर्न फाइल करना था या टैक्स डिपॉजिट करना था या और कोई कंप्लायंस करनी थी, तो उसके लिए जो भी ड्यू डेट पहले से फिक्स थी उसको ना तो सरकार ने आगे बढ़ाया या अगर बढ़ा भी दिया तो बहुत ही कम समय के लिए बढ़ाया, और उसे बढ़ाया भी या तो ड्यू डेट खत्म होने के बाद या जिस समय ड्यू डेट खत्म होने वाली थी उस समय, और वह भी बहुत सारी रिक्वेस्ट करने के बाद असेसी द्वारा, चाहे वह इनकम टैक्स के अंदर हो या फिर जीएसटी के अंदर। यह एक बड़ी एनोमली पिछले कुछ दिनों में देखी और महसूस की गई सरकार की तरफ से एसएससी या करदाताओं के लिए, जिसे सभी प्रोफेशनल्स और एसएससीज ने महसूस किया। हमारी सरकार से यह एक्सपेक्टेशन और रिक्वेस्ट है कि जब भी इस तरह की परेशानियां एसएससीज द्वारा फेस की जाती हैं तो जो भी ऐसी कंप्लायंस एसएससी को करनी है उसके लिए ड्यू डेट को सुओमोटो यानी अपने आप सरकार द्वारा समय रहते और पर्याप्त रूप से बढ़ाया जाना चाहिए, ताकि एसएससी की परेशानियों को कम किया जा सके और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा दिया जा सके। ऐसा देखा गया है कि ड्यू डेट को जहां पर कंप्लायंस एसएससी को करनी है, उन ड्यू डेट्स को सरकार द्वारा बिल्कुल आखिरी समय पर आगे बढ़ाया जाता है, जो कि एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं मानी जा सकती। इसी नोटिफिकेशन डेटेड 31 मार्च 2021 के द्वारा DRP means dispute resolution panel द्वारा दी गई डायरेक्शंस के अनुसार कंसीक्वेंशियल ऑर्डर पास करने की डेट भी थर्टीएथ अप्रैल 2021 तक बढ़ा दी गई है। इसके अलावा इसी नोटिफिकेशन 31 मार्च 2021 के द्वारा इक्वलाइजेशन लेवी स्टेटमेंट की प्रोसेसिंग की डेट भी बढ़ाकर थर्टीएथ अप्रैल 2021 कर दी गई है। इन सब डेट्स को बढ़ाने के पीछे rationale given by the government is that due to the difficulties arising out of COVID-19 pandemic, यानी कि कोविड-19 पेंडेमिक की वजह से जो परेशानियां उत्पन्न हुई हैं उसकी वजह से इन डेट को आगे बढ़ाया जा रहा है। यहां पर एक सवाल उठता है कि क्या रिटर्न फाइलिंग के लिए जो लास्ट डेट थी असेसी के लिए उसको आगे बढ़ाना क्या जरूरी नहीं था? क्या असेसी को कोविड-19 पेंडेमिक की वजह से परेशानियां नहीं थी? यह एक बड़ा सवाल हर असेसी द्वारा उठाया जा रहा है, जिसका कोई भी संतोषजनक जवाब आज तक सरकार की ओर से नहीं दिया गया है। सरकार द्वारा डिपार्टमेंट के लिए वेरियस टाइमलाइंस को अपने आप आगे बढ़ाना और असेसी के लिए उसके द्वारा मांग किए जाने के बाद भी उसमें कोई राहत ना देना और डेट को आगे ना बढ़ाना, यह दिखाता है कि गवर्नमेंट द्वारा उठाया गया यह कदम जस्टिफाएबल नहीं है और सरकार को ड्यू डेट आगे बढ़ाने के मामले में जो कि रिटर्न फाइलिंग इत्यादि की है, असेसी को भी उतनी ही राहत दी जानी चाहिए थी जितनी डिपार्टमेंटल ऑफिशियल्स को डेट बढ़ाकर दी गई है। दोस्तों, यह कुछ ऐसे अमेंडमेंट थे जिसमें लास्ट डेट को बढ़ाया गया है, जो कि मैंने अभी आपसे डिस्कस किए और जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल भी साबित होंगे। अगर आज की ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी हो then do like and share it as well. और इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते। आगे आने वाली और इंफॉर्मेटिव वीडियोस की टाइमली अपडेट के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Stay updated and stay ahead with inventory of information. Thanks a lot for your valuable time. Bye bye.